राम राम भाई सारे ने साउथ अफ्रीका की टीम ने भारतीय टीम को पहले टेस्ट मुकाबले में शर्मनाक हार दे दिया है। भारतीय टीम को एक पारी और बत्तीस रन से हरा दिया है। दोस्तों, भारत बनाम साउथ अफ्रीका के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट मुकाबला सेंचुरियन स्पोर्ट्स पार्क स्टेडियम पर खेला गया था, जहां पर साउथ अफ्रीका की टीम ने तीसरे दिन तीसरे चायकाल में भारतीय टीम को एक पारी और बत्तीस रन से हरा दिया है। दूसरे दिन तक खेल समाप्ति तक साउथ अफ्रीका की टीम पांच विकेट पर 208 रन बना लिए थे। कल तीसरे दिन साउथ अफ्रीका की टीम 208 रन से आगे खेलना शुरू की। साउथ अफ्रीका टीम की ओर से ओपनर 36 वर्षीय बल्लेबाज डीन एल्गर 140 रन से आगे खेलना शुरू की और एक सौ पचासी रन की पारी खेली। वहीं साउथ अफ्रीका टीम की ओर से मार्को जेंसन अर्धशतकीय छियासी रन की पारी खेली, जिसकी बदौलत साउथ अफ्रीका की टीम तीसरे दिन भारतीय टीम को एक रन की लीड लेते हुए 408 रन बनाए थे। भारतीय टीम तीसरे दिन दूसरी पारी की शुरुआत की। Virat Kohli और शुभमन गिल दहाई का आंकड़ा छू पाए, उसके अलावा कोई भी भारतीय बल्लेबाज दहाई का आंकड़ा नहीं छू पाए। किंग कोहली के बल्ले से बयासी गेंद पर छिहत्तर रन की पारी आई। किंग कोहली इस छिहत्तर रन की पारी में बारह चौका और एक शानदार छक्का लगाया। दोस्तों, वहीं शुभमन गिल 26 रन की पारी खेली। इसके अलावा कोई भी बल्लेबाज लंबी पारी नहीं खेल पाया और भारतीय टीम एक पारी और बत्तीस रन से मुकाबला हार गई। साउथ अफ्रीका की टीम की ओर से डेब्यू करने वाले तेज गेंदबाज नांद्रे बर्गर ने दूसरी पारी में चार विकेट हासिल किए। वहीं मार्को जेंसन दमदार पारी खेलने के बाद दो विकेट टीम के लिए हासिल किए। दोस्तों, इस तरह साउथ अफ्रीका की टीम की ओर से नांद्रे बर्गर पहली और दूसरी पारी में अपने डेब्यूटेंट पे छह विकेट हासिल किए। टेम्बा बमुआ के नेतृत्व में साउथ अफ्रीका की टीम भारतीय टीम से दो मैचों की टेस्ट सीरीज पर एक शून्य की बढ़त ले ली है। अब भारतीय टीम को साउथ अफ्रीका में टेस्ट सीरीज जीतना नामुमकिन हो गया है, क्योंकि अगर भारतीय टीम दूसरा टेस्ट मुकाबला जीत जाती है तो यह सीरीज एक एक की बराबरी पर खत्म होगा। अगर भारतीय टीम यह दूसरा टेस्ट मुकाबला हार जाती है तो साउथ अफ्रीका की टीम दो शून्य से भारतीय टीम को सफाया कर देगी। भारत बनाम साउथ अफ्रीका के बीच नए साल तीन जनवरी को दूसरा टेस्ट मुकाबला केप टाउन स्टेडियम पर बुधवार को खेला जाएगा, जो दोपहर भारतीय समय अनुसार दो बजे से शुरू होगा। क्रिकेट, कबड्डी सभी प्रकार की अपडेट न्यूज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।